नमस्कार फ्रेंड, Shrimatiji ki Rasoi Lifestyle में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, आज मैं lauki ka rayta बनाने जा रही हूँ। तो देखिए, मैंने दो छोटी-छोटी लौकी ली है और बहुत ही अच्छी, बहुत मुलायम है। तो मैंने इसे अच्छी तरह से धुल के और उसका छिलका निकाल दिया है फ्रेंड। अब आगे का जो डंठल रहता है उसे भी निकाल दिया है। अब मैं इसे घिस कर ले लेती हूँ। तो आप देखिए, इसी तरह से मैंने दोनों लौकी को घिस लिया है फ्रेंड, और बहुत मुलायम थी, एक भी बीज नहीं था। तो lauki ka rayta बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा बनता है। तो फ्रेंड, अगर आप लोग मेरे नए चैनल पर नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड देखिए, मैंने कढ़ाई गैस के ऊपर रख दी है, उसमें डाल दिया है मैंने ऑयल, रिफाइंड ऑयल डाला है। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब मैं उसमें डाल दूँगी जीरा। आप देख सकते हैं मैं जीरा डाल रही हूँ। जीरा डालने के बाद जीरा हमारा ब्राउन हो जाएगा। उसके बाद मैं अभी जो लौकी घिस के रखा है फ्रेंड, उसको डाल दूँगी। तो आप लोग देखिए, हमारा जीरा ब्राउन हो चुका है। अब मैं अपने लौकी को, घिसा हुआ लौकी डाल देती हूँ। तो इस तरह से मुलायम lauki ka rayta बनाते हैं तो बहुत टेस्टी होता है और सबको पसंद आता है। सभी बहुत शौक़ से खाते हैं। कभी भी आप रायता घर में बनाए और आप लोग बनाते भी होंगे। तो मैं किस तरह बनाती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। मैंने जीरा तड़का डाल करके लौकी को डाल दिया है। अब देखिए, मैंने ढक्कन से ढक दिया था। अभी मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा नमक कम डाल रही हूँ क्योंकि आगे भी मुझे नमक डालना है। तो नमक डालने के बाद ये देखिए किस तरह से मिक्स कर दे रही हूँ। तो हमारी लौकी लगभग पक चुकी है। बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा रायता बनता है फ्रेंड। आप लोग भी एक बार बना के देखिएगा। और गर्मियों में तो lauki ka rayta खाने में बहुत टेस्टी भी आता है और पेट को भी ठंडा करता है, इसलिए हम लोग अक्सर बनाते हैं।
तो हमने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दें। और फ्रेंड, आप लोग हमारा वीडियो ज़रा पूरा वॉच करिएगा। कुछ भी व्यूज़ नहीं आ रहा है, इम्प्रेशन एकदम गिर गया है, इसलिए अभी वीडियो बनाने का अभी मन नहीं होता फ्रेंड। तो देखिए मैंने दही लिया है, तो छोटी कटोरी से एक कटोरी दही था, मैंने बड़े बाउल में डाल लिया है। उसमें डाला है मैंने थोड़ा सा शक्कर और काला नमक डालूँगी। ये देखिए मैं काला नमक डाल रही हूँ। तो आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं, मैंने जीरा डाला था इसलिए जीरा पाउडर नहीं डाला। तो आप जीरा भून करके पाउडर बना के जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाला है फ्रेंड। और डालने के बाद दही को अच्छी तरह से फेंट लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो बहुत ही टेस्टी रायता बना है। तो देखिए दही को अच्छी तरह से फेंट के ले लिया है फ्रेंड। अब मैं लौकी को अपने डाल देती हूँ। तो देखिए जितना आपका दही रहे, जितना आपको खाना रहे उतना ही बनाइए। हमने तो ज़्यादा बनाया है, लेकिन जितना खाना है उतना दही फेंट करके इस तरह से बना लेंगे। तो आप इसमें जीरा पाउडर और ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं डाला है क्योंकि मैंने जीरा ज़्यादा डाल दिया था। तो देखिए फ्रेंड, मेरा रायता बन के तैयार हो गया है। अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को फुल वॉच करिएगा फ्रेंड। हम भी आपके वीडियो को फुल वॉच करेंगे। Thank you, thank you friend.